आ गई त्यार रहना टीदी के छोटे भाई अगर याददाश इतनी कमजोर है तो पता लिखके लाना चाहिए था ना क्या वन है ना कौन है ये लोग पता नहीं थी वो टोपी वाले चौक का रास्ता पूछ रहे थे ओ फिटे मू तेरे आप और जीपेस के जमाने में तुसी रास्ता पूछ रहे हो चलो कोई गल नहीं मैं काम करती हूँ मेरे एक मू बोला भाई है इनिस्पेक्टर गाइड टोंडे उसकी भी टोपी वाला चौक में ही ड्यूटी लगी है उसे बोल देती हूँ वो तुम लोग को ऐसे रास्ता दिखाएगा और समझाएगा कि अभी नहीं भूलोगे तू लगाओ फ़ॉन अरे ने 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 दी नहीं ने अरे लोग निकल जाएगे चलो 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 नेना तु एक बच्चे की मा बनने वाली है लेकिन हरकत दे बिलकुल बच्चे जैसी है किटनी दाट लगाओ तुझे किसी ने समझाया है नहीं तुझे, ऐसे अजनवियों से बात नहीं करते हैं। दी ऐसे अजनवियों को अपने आप से दूर रखने के लिए मैं हमेशे अपने पास यह रखती हूं। है रबा कंजूस मेरे लिए एक ला नहीं सकती थी। अगली सैलरी में से ना के लिए दो दो ले आउंगी अगली सैलरी में दो लेती भी आउंगी मुझे इन लोगों से ढरबर नहीं लगता मैं बहुत स्ट्रॉंग हूंगी हाँ बड़ी सुपर वुमन बन रही थी मैं आई तो तरे पसीने चूट रहे थे मैंने अपने आस्ट्रा के कुछ कॉंटाक्स यूज किये उन्होंने मुझे फोटो दी यह वो लड़की है जिसके कोग में तेरा बच्चा पल रहा है हारिया उन्होंने मुझे यह भी बताया कि अहाना ने इस लड़की को एक घर में रखा था उसी लैंडलॉड ने उन्हें यह फोटो दिया और और लैंडलॉड का यह भी कहना था कि वो लड़की बस कुछ मैने पहले इंडिया शिफ्ट हुई है अभी आपका मतलब फूट पोईजिंग नहीं कोई यह कोई पूजिण नहीं कोई कैसा जारता जो काने मैं अश्ता यह काने बाला बाद बीमार जाना इस यह सोसकती है ऌंपका एसे कैसे हो सक्टा या हरा किसे ऊपहे शोबना ह् के सट्स ay एक उन चर्पले और स्भी अपड जो आप आपनें UH वे पड़ा अंदो अच्छा हुआ कर त teeth अपने समय पर लें लिए इसके वाज़े से आपको उसका ज्यादा आसर नहीं हुआ अगर किसी कमज़र इंसान ने या फिर किसी प्रेगनेंट और ने उस एपल का एक बाइट भी लिया उता ना तो उसके बच्चे की मौत उसी वत हो गई हो गई हो गई हो गई इसे कैसे हो सकता है अगर अगर अजाने में उस दिन मैंने वा एपल नहीं खाया हो था और ने ने खा लिया हो था तो उसका बच्चे इसका मतलब कोई है जो नहीं चाहता कि ने चाहता कि ने बच्चा इस दुनिया में है ने ना की जान खद्रह में है और उसके बच्चे की जिए मुझे ही कुछ करना होगा उन दोनों को सेफ देने के लिए निनो तू भी इतनी लापरवा कैसे हो सकती है तू ये तो अच्छा हुआ केमिस्ट के वहां मुझे मेरी सारी दवाई मिल गए मना पता नहीं क्या हो जाता प्लीज थोड़ा कैफुल रहा कर तू कि एदि हम आपस आगे तू अमारी मतद करो ना अरे आपने जो गता है तर तूपी वाला जो कुमिला नहीं तर आप बता देंगी तो अच्छा हो जाएगा थोड़ा जल्दी पहुच जाएंगे तो आपने बच्चे के लिए प्रोटीन्स ले रही थी अरे परी सब की क्या जरूरत है जब तेरा बच्चा ही जिन्दा नहीं बचेगा तो आप विटामिन का क्या करेगा अरे भागने भागने है अरे टेको भाग नहीं नहीं है पाग एवजे फाग! सुब समय शुरू हो गया है सुब समय तो तब शुरू होगा जब मैं उस लड़की की चीखे सुनोगे ठीक मांगने दो उसे लेकिन उस पर दया मत दिखाना खतम कर दो उस बच्चे को क्योंकि वो बच्चा इस तुनिया में नहीं आएगा नहीं आसकता वो बच्चा इस तुनिया में है जब वो अपना बच्चा कोई किना उसकी चीखे मुची सुनी क्लीज बड़ी कोई है? अलो? काम करो उसरो देखो चेक करो अच्छे से दीदी अरा दीदी अब तो मैं भी ठक गया हूँ बंद करो ये चुहे बिल्ली का केल मैं भी देखता हूँ कब तक चिफती हो? क्या हूँ ऐसी हौलत में भागनाथ जीज बात नहीं है दीदी मुसे दूर है ना मेरे पास हाता ना कहरी है तू तू उसे दूर हो प्रशल गाए अबात पर्बाकिबो बचाओ तुझे कोई नहीं बचा पाएगा बचाओ नहीं तुझे और नहीं तेरे बच्चे को तु मुझे मारेगा तु मेरे बच्चे को मारेगा यहाँ क्यों मेरे पीछे पढ़े हूँ किसने तुम्हें पैसे दिये जब आप तो मुझे ना सवाल करेगी दी आरेगी मुझे पार टूम्हें आरा अजब आ पार नहीं आ कि मारेगे अदेम हूँ आप यहाँ आगे मताना ना इसको आगे मताना पर नो मारदूंगा इसको भाई मारदूंगा मै इसको मारदूंगा मै पुलिसिया आने वाली है, तेरा खेल खतम समझा तू? बोल, किसने बेज़ाये तूझे, किसके लिए काम करता है तू? बोल, बोल, किससे बात कर रहा था तू? किसने बेज़ाये तूझे? बोल ले तू देरी जाम ले लूगा, बोल. बोल, किससे बात कर रहा था तू? बताता हूँ, बताता हूँ. बोल, किसने बेज़ाये तूझे, क्या चुपा रहा रहा तू? बोल, किसने फोन किया तूझे, बोल. बोल, किसने फोन किया तूझे, बोल. क्या? क्या? क्या बखवास कर रहा है तू? जूट बोल रहा है? बोल, किसने बेज़ा तूझे? जूट नहीं बोल रहा हूँ, साथ. अरे, सर, नेना के बच्चे को मारने का काम आपने तू दिया था. पर आप या के आम लोगो पीट रहे हैं. अगर आपको पता नहीं था, तो आप यहां कैसे आ गए? नेना? नेना? वो आदमी जूट बोल रहा था. यह सच नहीं है. इतनी नफ्याद कर दे हो तू मजसे. इतनी बड़ी सजा दे रहे हो तू. बच्छो और केरे बच्चे को. नहीं, नेना. मैं सच कह रहा हूँ, वो आदमी जूट बोल रहा था. यह क्या कर रही हो तू मेरी बात का यकीन करो. वो आदमी साफ साफ नाटक कर रहा था. तुम्हें उस पे जादा यकीन है मुझसे. वो क्या है ना? तुम्हें मुझे कभी यकीन ही नहीं दिलाया. तो कैसे करूँ मैं तुम पर यकीन? फंटेस्टिक. तो जो तुम्हें सोचना है ना तुम सोचो. वैसे भी हमेशा से मैं तुम्हें एक बुरा और घटिया आदमी लगता था. इतना घटिया इल्जाम लगा रही हो मुझे पर. तुम्हें लगता ना कि मैं ऐसा आदमी हूँ? तो ठीक है. जो सोचना है सोचो. मैं तुम्हें कोई सफाई नहीं देने वागता. मैं सफाई मांग भी नहीं रही हूँ. ये पहली बार नहीं है कि तुमने मुझे जूट कहा हो या मुझे धोका दिया हूँ. और वह इंसान इतनी सारी कहानिया क्यों बनाएगा रागप? सच कितना भी क्यों ना छुपा लो. एक दिन सब के सामने आही जाता है. नैना वो कोई मामूली चोर नहीं थे. जो तुम्हारे यूँ ही पीछे पढ़ गए थे और तुम पर हमला कर दिया. मैं चानती हूँ, वो मामूली चोर नहीं थे रागप. तुम्हारे कहने पर वो मेरे पीछे आये थे. अपनी नजरे मुझसे मिलाने की कोशिश तो करू रागप? मैं तुमसे कुई नजरे चुरा नहीं रहा हूँ. मैंने कुछ गलत नहीं किया और नहीं मैं तुमसे डरता हूँ. मैं चानती हूँ तुम उझसे नहीं डरते, पर ये बात याद रखना के मैं भी तुमसे नहीं डरती. और एक मा में देवी मा की शक्ती होती है. अपने बच्चे को बचाने के लिए दुर्गा मा का रूप भी हासुर कर सकती हूँ मैं. अगर किसी की एक बुरी नज़र भी मेरे बच्चे पे पड़ी न, तो उस नज़रों को मैं मोच लूँगी और ये बात याद रखना थाूँ. अच्छा देवी मा, अपना ये प्रकोब जाकर कहीं और दिखाओ. जस्ट गेट लॉस्ट. निकल जाओ यहां से, मुझे ये अटिट्यूट देने की जरुवत नहीं है. जाओ और अपने बच्चे के साथ खुश रहो, जाओ. तुम्हें देखकर मुझे क्यन आती है? तुम इतना गिर सकते हैं, मैंने कभी सोचा भी नहीं था. शायद मैं पहले से ऐसे ही था. तल्कुल सही का, शायद मैंने तुम्हें पैचानने में कल्दी कर दी. अब पैचान गई ना, ऐसे ही हो मैं. आप ना हमें बहुत बड़ी मुसीबत में भसा देंगे. मुसीबत तो आएगी बंडे, लेकिन तुम पर नहीं. ठीकिन सर्ची, अगर रागव सर्ची को पता चल क्या ना, कि हम आप से बात कर रहे हैं, तो वो तो हमें मुसीबत तो उसके सामने के बहुत समाल सा बर्ड है. परड़ी तुम जानते हो ना कि इस कंपनी के आदे हिस्से का मालिक मैं हूँ. तो फिर अपना आदा फाइदा दो परवा ही लो पाड़े हैं. सर्ची के अंदरा की है, कंदरा की है? क्यों? अगर तागव सर्ची ने देख लिया ना, तो हम दोनों भगवान को प्यारे हो जाएंगे. अरे ऐसा कुछ नहीं होगा, घबरा क्यो रहे? मैं हो ना, तुम मुझे पसी बताओ कि ये कौन है ये रणकी है? ये तागव सर्ची की कल्पेंड है.